बाजार में बिना एक पैसे का जोखिम लिए आप अपना पैसा गारंटीड डबल करना चाहते हैं तो कुछ सरकारी स्कीम आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकती है। किसान विकास पत्र डाकघर की बचत योजनाओं में से एक है, जो सुनिश्चित गारंटीड रिटर्न के साथ एक निवेशक के पैसे को दोगुना करने का वादा करता है। ये केंद्र सरकार समर्थित लघु बचत योजनाओं में से एक है। चूँकि केंद्र ने छोटी बचत योजनाओं की ब्याज दर अपरिवर्तित छोड़ दी है, किसान विकास पत्र की ब्याज दर भी छह दशमलव नौ फीसदी पर स्थिर बनी हुई है। इंडिया पोस्ट की वेबसाइट के मुताबिक इस डाकघर योजना की परिपक्वता अवधि 124 महीने है और इस अवधि में एक महीने का पैसा दोगुना हो जाएगा, क्योंकि पोस्ट इंडिया का दावा है निवेश की गई राशि 124 महीने में दोगुनी हो जाती है। इस छोटी बचत योजना में न्यूनतम एक हजार और सौ रुपए के गुणक में निवेश किया जा सकता है, जिसमें अधिकतम निवेश की कोई सीमा नहीं है। एक निवेशक कितने डाकघर केवीपी खाते खोल सकता है, इस पर कोई रोक नहीं है। केवीपी को गिरवी रखा जा सकता है या सुरक्षा के रूप में स्थानांतरित किया जा सकता है। संबंधित डाकघर में निर्धारित आवेदन पत्र जमा करके गिरवीदार से स्वीकृत पत्र के साथ समर्थित किया जा सकता है। एक निवेशक अपने केवीपी सर्टिफिकेट को एक पोस्ट ऑफिस से दूसरे पोस्ट ऑफिस में ट्रांसफर कर सकता है। वास्तव में केवीपी प्रमाण पत्र एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को भी स्थानांतरित किया जा सकता है। डाकघर किसान विकास पत्र योजना पर बोलते हुए सेबी रजिस्टर्ड टैक्स और इन्वेस्टमेंट एक्सपर्ट जितेंद्र सोलंकी के अनुसार पोस्ट ऑफिस किसान विकास पत्र में ब्याज दर पूरी निवेश अवधि के दौरान तय की जाती है। एक निवेशक को केवीपी ब्याज दर केंद्र द्वारा दी जा रही है। उदाहरण के लिए यदि किसी ने जनवरी से मार्च 2020 तिमाही में डाकघर किसान विकास पत्र अकाउंट खोला था तो उसे मैच्योरिटी के समय सात दशमलव छह फीसदी की वार्षिक ब्याज दर मिलेगी। वर्तमान किसान चालू तिमाही में खोले जाने वाले नए अकाउंट पर किसान पत्र की ब्याज दर छह दशमलव नौ फीसदी लागू होगी। केवीपी की ब्याज दर अप्रैल से जून 2020 में सात दशमलव छह फीसदी से घटाकर छह दशमलव नौ फीसदी कर दी गई थी और ये आज तक स्थिर बनी हुई है। Bureau report, Khatpat news.